नमस्कार दोस्तों मेरा नामा विलाश पाटील और मैं स्वागत करता हूँ मेरे चैनल गेम आफ केंडल्स में तो आज आपको बैंग निफ्टी की मैजिकल स्ट्राटेजी बताऊंगा यानि की जादूई स्ट्राटेजी हाँ आपने सही सुन रहे हो आप जादूई इसलिए क कि कितना आसान है कितना सब कुछ हमारे सामने है बट हम उसको अपना क्यों नहीं पा रहे है अब आपको एक सिंपल सी एक हैक बताता हो लाइफ की या किसी भी चीज की कि एक सिंपल सी चीज है सब को पता है कि क्रिकेटर्स जो है वो कितना बॉली हूट कोई-कोई लोग मैं आप जो ground पे खेल रहे हैं वहाँ तक सब को पता है कि इसमें पैसा है बढ़ वहाँ तक पोचना वो आपके हाथ में क्या सब कुछ सब जन सब लोग वहाँ तक क्या पोच पा रहे हैं तो वही एक simple चीज है आपको ये भी पता है कि एक चाय वाला भी करोडों का बिजनेस कर सक या जो भी कुझे एक कोई भी फील्ड पकड ली तो आप भूच जिन्दगी में पैसा कमा सकते हैं सब को पता है तो वैसी ये strategy है कि ये अगर पता चल गई तो हर कोई profitable बन सकता है बट क्यों नहीं बन पा रहे हैं लोग क्योंकि ये strategy को apply ही नहीं कर रहे हैं और बाकी की सब दुनिया में जो भी कुछ पड़ा है जो कुछ काम में नहीं आता उसको apply करने की पिछे या उसकी पिछे पड़े हुए है ये simple सी strategy है जो strategy अगर आप use करना सीख जाते हो simple है simple सिर्फ आपको वो उस पे चलना है और आपको वो सिर्फ देखना है और वो करना है तो ये simple सी strategy आ आपको 5-10% daily options trading में दे सकते है यानि कि 10,000 के capital का हमेशा example देता हूँ 10,000 के capital पे 500-1000 रुपे आप daily बना सकते है बड़ ये इतनी simple strategy है बट लोग दूओ नहीं follow करते है जो simple जो क्या है वो strategy में इस वीडियो में बताऊंगा ही बस वीडियो का आखिर तक जेखना सिर्फ इतन है कि आपको वो जो है वो खेलते आना चीए आपको वो जो है वो करते आना चीए आपको बस उतना जो है वो follow करते आना चीए यानि जो भी उसमें रहेगा strategy में वो तो सबको simple है कुछ भी नहीं यानि जो नया एकदम ही नया person है उसके वो भी ये apply कर सकता है बस उसको जिसको follow करना वो चीज को और दूसरा बाकी कुछ भी सब कुछ avoid करके सिर्व उतना ही देखना चार्ट पे और शान्द बैटे रहना इतना भी अगर कर लिया तो आप profitable trader बन सकते हैं तो without wasting time जो भी कुछ होगा strategy वो आपके सामने रखूँगा और एकदम simple है एक महिने की back testing उसमें की गई है आपको दो महिने करना है तीन महिने करना है आप कर सकते हो उसके बाद apply करके देखना कुछ paper trading करना चाते हो strategy पे वो करके देखना बट आपको आराम से रोच के 500 से 1000 रुपई यह strategy देगी 10,000 के capital पर याने 5-10% आप अपने capital पर बना सकते हो ऐसी strategy है बस सिरिफ जो strategy है बस वो देख लीजे जो भी कुछ है और पहली बार अगर चैनल पर आया होंगे तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब ज़रू कर देना ठीक है क्योंकि यह बिल्कुल भी फ्री है तो without wasting time strategy क्या है वो देखते हैं ठीक है तो video को शरू करते है तो यह है बैंग निफ्टी की strategy तो सबसे पहले यहापे बैंग निफ्टी का चार्ट लगा लेना मैंने गयो का चार्ट यहाँ पर लगाय हूइ और यह है 15 minutes वाली strategy यहाने 15 minutes का चार्ट से यहाँ पर लगाना है आपको ठीक है तो यह lines जो draw करके रखे न यह मैंने किये यह चार्ट पर back testing तो एक December से लेके तो एक November तक यहाने पूरा एक मैने की मैंने back testing किये आप पिछले और 4-5 मैने 6 मैने पूरा back test कर लेना उसके बाद ही apply करना ठीक है तो जो कुछ मैने apply किया उसके उपर से मुझे समझ में आया कि 80% से ज़्यादा जो है इसके accuracy है याने की 80% से ज़्यादा यह time याने अगर 22 दिन होंगे पूरे महिने में तो 22 में यह आराम से यह 17-18 बार राइट आती है याने आपको 17-18 बार पैसे कमाने का मौका देती है और पैसे बनाती है जिस दिन आपको यह पैसा देगी उस दिन बड़ा भी दे सकती है या फिर छोटा भी दे सकती है बस वह लेना कैसे वही पूरा गेम है तो पहले strategy को देखते है यह पूरा समझ में आ जाएगा इस वीडियो में ठीक है तो वीडियो का आखिर तक जरूर देखना तो 15 मीट्स का चार्ट यहाँ पे लगा लिया है और वो है बैंग निफ्टी का तो यह अभी पूरा प्लेन चार्ट है यहाँ पे आपको सिरिफ क्या देखना है सिरिफ 15 मी यह strategy upload की थी बट उसमें इतनी accuracy की साथ नहीं बताया था तो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा बट क्या apply करना चाहिए कैसे apply करना चाहिए बट यह magic है यह magic आपको दिखाना चाहता हूँ कि पैसे किस तरह से बंद रहे है और हम जो है वह option buyer या option trader जिसको भी option trading करनी है वह यही सोचते रहता है कि कौन सी strategy उस करूँ क्या करूँ रोज पैसे नहीं बंद रहे बट simple मैंने जो वीडियो में बताया है पहले starting में बताया कि आपको सिरिफ यह game जो है वो game में सिरिफ profitable कैसे बनना है वो रास्ता आपको खुद धुनना पड़ेगा बट strategy जो है वो काम कर करती है यानि क्या है वो सब कुछ दिखाई देगा इस वीडियो में बट जो मैंने बैक टेस्ट किये उसमें तो clear cut समझ में आ रहा है कि यह strategy जो है वो काम करती है बस वो काम में हमारे कैसे आएंगी वो आपको देखना है ठीक है तो सबसे पहले वीडियो को without wasting time चालू करते है अभी वीडियो को तो निफ्टी की बैंक निफ्टी की स्टैटेजी 15 मिट्स का चार्ट है इतना समझ में आ गया अब सबसे पहले आ जाते है इधर यह लाइन पे जिसको यहां पर कोई भी चार्ट देखने की जरूवत नहीं है कोई ट्रेंड लाइन ड्रौ करने की जरू सब्सक्राइब नहीं है ग्लोबल में क्या चल रहा है कोई HDFC बैंक का चार्ट देखने की कुछ भी नहीं सिंपल अपने मोबाइल से भी आप यह स्टैटेजी को अपलाई कर सकते हो ठीक है तो यहां पर एक छोटी सी होरिजॉंटल लाइन ले ली मैंने उसके बाद अब कर लिया इस जिन प्रॉफिट दे दिया ठीक है अब पहले स्टैटेजी को समझ लो बाद में देखेंगे उसके बाद 30 दिसेंबर को लो लो तूटा फर्स कैंडल का नीचे के तरफ टार्गेट दे दिया ठीक है अब आ जाएंगे वंतिस तारीक को यहां पे भी यहां पे ल लगता है कि लोग सीरियस है यह स्टैटेजी को लेके सच में सच में जो सीरियस है जिसको सच में कुछ ना कुछ पैसे कमाने है और जिसको मतलब नहीं है कि बाकी कोई चीजे से बस सिरिफ पैसे से मतलब है कि मुझे बस प्रॉफिटेबल बनना है उसकी लिए यह स्टैटे जी को समझो अब यह उपर के तरफ ब्रेकाउट दिया उपर के तरफ मार्गेट चले गया ठीक है उसके बाद कि यह आ गए 28 तरिक को 28 तरिक यह तीन दिन पैसे बन गए उसके बाद 28 तरिक को आ गए 28 तरिक को देखो यह वाली फर्स्ट केंडल है स्सक्राइब कर दो लिली हे तरिक के तरिक कि और दीने कुछ ना कुछ तारगेट यह जाने आ राम से यह आपके डाक्ति पहल से हजार रुपय का प्रॉप्यट है नहीं बाट जो कंडल फिफ् teach मिटिक तक दो देखोगे तो दस हजार पे पास्तों से दस हजार का हजार उपय का प्रॉफिट है याने 5-10 परसेंट डेली आपको यह स्रेटीजी देती है याने देती है बस वह आपको लेना है नहीं या मुझे पता नहीं इसके रूल्स वगेरा सब कुछ बताऊंगा सिर्फ वीडियो को देखते रही है आखिर तक उसके बाद आगल हम आगए 24 तारीक को यहां पर दो दिन चुटिया थी घिक है तो 24 तारीक को आ गया उसके बाद यह लो तोटा उसके बाद यह हाय तूटा तो किस तरफ टारगेट दिया उपर के तरफ बड़ा टारगेट दिया ठीक है नीचे के तरफ थोड़ा सा अभी यहाँ पे common sense का यूज किया सिरिफ यह low तूटा ही नहीं न यहाँ पे कल की dates की low की यानि कल की closing थी closing की candle की नीचे तो जाना चीए था candle के closing की नीचे भी नहीं गया तो यहाँ पे high तोड़ रहा था पिछले वाले दिन का याने 23 तारिक का तो यहाँ पे एक अच्छा कासा trade बन गया इसको execute कैसे करना है वो सब बताऊंगा यहाँ पे profit बनाया नहीं बस उतना देख लिजे उसके बाद आ गये 23 तारिक को यहाँ पे high तोड़ उपर गया market उसके बाद आ गये 22 तारिक को 22 तारिक को कोंती वाली candle है यह वाली first candle है इसका high तोड़ या low तोड़ फरस्ट वाली इसके बाद कोई ट्रेडी नहीं बना क्योंकि इसने उपर भी कुछ तोड़ा नहीं ठीक है यहाँ पे stop loss हीट हो गया उसके बाद यहाँ पे आ गया यह वाली सववानों की candle है यहाँ पे high mark कर लिया low तो तूटा ही नहीं था high mark कर लिया यहाँ पे वह लेटली के कारण जो है वह वापस मार्केट नीचे आ गया ठीक है यह भी डे पकट लिजब और मुझे लगता है कि हाँ पे target मिल चुका है ठीक है बाकी के rules वगेरा सब कुछ बताओंगा अखरी में उसके बाद यहाँ पे ना high तूटा प्रॉपरली ना low तूटा तो यह दिन कुछ setup ही नहीं बना ठीक है उसके बाद यह वाली इसको आगए शोला तारिक को आगए सोला तारिक को आने के बाद यहाँ पे high तूटा यह वाली candle का high तूटा तो उपर चले गया market मिल गया target पीछले वाला high तक उसके बाद यहाँ पे low तूटा यहाँ पे अच्छा गासा कुछ profit हुआ ने उसके बाद 13 तारीक को आ गए 13 तारीक को आने के बाद यहाँ पे low तूटा अच्छा गासा target मिल चुका है 10 तारीक को यहाँ पे क्या तूटा? high तूटा उपर के तरफ target मिल गया नव तारिक को यहाँ पे क्या तूटा हाई तूटा उपर के तरफ टारगेड मिल गया उसके बाद यहाँ पे क्या तूटा आठ तारिक को सववा नो की कैंडल लो तूटा नीचे आ गया उसके बाद साथ तारिक को क्या तूटा लो तूटा नीचे अच्छा खासा टारगेड मिल गया उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर को देख लीजे ऊपर के तरफ मोमेंटम मिला उसके बाद दो तारिक को देख लीजे उसने उपर भी breakout दिया था पर पिछला वाला high था यहाँ पर resistance था साधा simple तो यहाँ पर rejection मिल गया उसके बार low के तरब भी इसने अच्छा घसा target दे दिया तो पूरा एक November से लेके तो पूरा हमने एक मैने का analysis किया और इसमें समझ में आया कि यह strategy जो आपको profitable बना सकती है अब इसके rules क्या है तो simple दिन के अगर यह जो मैंने यहाँ पर बताया है एक कि यहाँ पर इसने दोनों के तरफ target दे दिये यहाँ पर यहाँ पर दोनों के दोनों तरफ target दे दिये एक यह दूसरा तो यहाँ पर simply ऐसा कुछ होता है कोई दिन में volatility होती है ऐसी type की तो simply दिन के सिर्फ दो trade करने बस simply दो trade दो attempt देने एक हुद को बस उसमें आपके 5% या 10% बन बनते है तो सिर्फ close कर देना है दिन को यह हो गए एकदम simple से rules बट अब candle closing पे entry लेनी है या फिर wait करना है 5 minutes देखना है या नहीं 15 minutes देखना है नहीं यह आपको अगले वीडियो में लेके आओंगा अगले second part में मैं लेके आओंगा तो बस मुझे इस पे कुछ अगर हम लगता है कि अच्छे का से view आये है या फिर लोग comment करके बता रहे है या फिर मुझे लगता है कि अच्छे का से like आ रहे है या लोग serious है यह strategy को लेके क्योंकि यह serious लोगों के लिए कितनी simple strategy है आपको यह chart पर ही दिख रहा होगा कुछ भी देखने की जरूवत नहीं है सिरी mobile से आप जो mobile से भी trading कर सकते हो जो एक दब beginner है उसको भी यानि कि रोज यह profit कुछ ना कुछ देती है बस आपको वो लेते आता है या नहीं बस वो यहाँ पर देखना है यानि कि जो आपको मैंने स्टार्टिंग के वीडियो में समझाया यानि जो फेस वाला वीडियो था उसमें बताया कि क्या यह strategy और कैसे हम इसको अपना सकते अपने जिंदगी में तो options trading अब आप बोल रहा होंगे सर आप कितने profitable हो गई strategy को लेके तो मैं अभी भी खुद भी इसको अच्छे खासे यानि जो बीच में ओवर ट्रेडिंग या यानि एक्स्ट्रा के ट्रेड ले लेता हूँ या फिर यह strategy को उत्ता patiently जो भी कुछ problem आते है psychological उसके कारण जो है मां खुद इसको apply नहीं कर पा रहा हूँ बट आपके सामने जो magic है बस आप इस strategy को यानि अगर मैं नहीं बन पाया तो आपने प्रॉफिटेबल बन पाएंगे ऐसा कुछ भी नहीं है आप सिरिफ इसको apply करके दिखिए एक बी student या फिर एक भी आदमी एक भी परसन को अगर इस strategy फायदा होता है तो मुझे अच्छा लगेगा कि सिंपल सर अपने strategy बताई थी और मुझे फायदा हुआ मैं अभी तक खुद ये strategy का फायदा नहीं उठा पाया तो क्यू तो मैं ज्यादा मेरी strategy दूसरी है मैं scalping टाइप strategy करता हूँ कि कैसे और multiple time frame से आप ये strategy को use कर सकते हो और apply कर सकते हो ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही मिलते है next video में